इनकार किया है जिन्होंने मुझे मेरा समय देखकर, वादा है एक दिन ऐसा समय लाऊंगी कि मुझसे मिलना पड़ेगा समय लेकर। तो आप सभी का बहुत स्वागत है मेरे चैनल GARJANA JEET KI में। तो आज जो है हम लोग पहले कुछ ज़रूरी चीज़ों पे बात करेंगे। जैसे मेरे कुछ भाई बहन हैं जो कुछ प्रश्न कर रहे हैं कमेंट में, मैं बताने का प्रयास कर रही हूँ, लेकिन उसके जवाब में भी मैं दे देती हूँ। और उसके बाद पंक्तियाँ है ना जो हम याद करते हैं, जो पूछी भी जाती हैं, कोटेशंस हैं, ठीक है। और मैं किताबों को किस तरीके से अपने दिमाग में बैठाती थी, उसमें जो पंक्तियाँ लिखी रहती थी या कोई भी चीज़ मैं पढ़ती थी तो मैं उसे किस तरह से अपने दिमाग में बैठाने के लिए क्या क्या करती थी, आज ये सारी चीज़ों पे हम लोग डिस्कस करें। कुछ ट्रिक्स भी मैं बताऊंगी आप लोगों को। कुछ एक मेरी बहन ने पूछा था या मेरे भाई कोई ऐसा किसी ने कहा था कि कुछ आप बताइए जो आपने ट्रिक्स बनाया था उसको बताइए, तो एक दो जो है बताऊँगी और फिर धीरे धीरे मैं आगे भी बताती जाऊँगी। तो आज जैसे कुछ लोगों का प्रश्न था कि किसी का सोलह महीने का बच्चा है और और भी बच्चे हैं, तो कैसे टाइम मैनेज नहीं हो पा रहा है, समय नहीं निकल पा रहा है और पूरा दिन उसी में निकल जाता है परिवार को देखने में ही। तो देखिए ये आपको ही मैनेज करना है, है ना। आ, मैं बता दूं कि मेरा बच्चा चार महीने का था, छोटा सा था, तब मैं उसे छोड़ के जाती थी और हमेशा से उसको मैं छोड़ छोड़ के काम की हूँ। और अगर नहीं भी कोई देखने वाला है तो रात अपनी होती है। मैंने इसके पहले भी कहा था कि रात अपनी होती है, त्याग तो करना पड़ेगा ये जान लीजिए, पर मैनेज आपको ही करना है। जैसे क्या होता है कि जब हम खाली होते हैं तो जो बच्चे डिमांड करते हैं वो सारी चीज़ें हम बनाते जाते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल हमें अपने पढ़ाई पर ध्यान देना है, बच्चों को भी देखना है, तो हमें बैलेंस करके चलना पड़ेगा। बच्चों को भी छोटी मोटी चीज़, ऐसी चीज़ बनाएं जिससे उन्हें मतलब झटपट तैयार भी हो जाए, उनका भी मन पूरा हो जाए, हमारा भी काम हो जाए, तो ये मैनेज करना पड़ेगा आपको। और अगर इससे भी मतलब नहीं अगर बात बन पाती, बड़ा परिवार है चाहे जो भी है, तो रात अपनी होती है, मेहनत करना पड़ेगा आपको। और आप मान के चलिए ना कि आप अपना दिमाग जब फॉर्म भरे, अभी भी जब पढ़ाई करना शुरू किया आप लोग, तो अपने दिमाग में ये चीज़ बैठा लीजिए कि मान के चलिए, दिमाग में ये चीज़ एकदम अच्छे से बैठा लीजिए कि एक मतलब आग जल रहा है, है ना, उसमें हम जानबूझ के कूद रहे हैं और हमारे शरीर, पूरी मेरी शरीर जलेगी, दर्द होगा, सब कुछ सहन करना पड़ेगा। लेकिन अगर हम वहाँ से निकलेंगे तो एक जो कहते हैं ना कि सोना को भी गर्म करके पीट पीट के ही कुछ अच्छे आकार दिए जाते हैं, कुछ डिज़ाइन बनाई जाती है। हीरा का क्या है, हीरा देखिए अगर उसको कटिंग कर करके ही उसको कितना मतलब कटिंग किया जाता है, कितना घिसा जाता है, रगड़ा जाता है, तब वो चमकता है। तो कोई भी चीज़, ये प्रकृति का नियम है कि आ, मतलब आपको तपना पड़ेगा इस चीज़ के लिए। आप अपना दिमाग एकदम प्रिपेयर कर लीजिए कि हाँ मुझे कष्ट होगा, और ऐसा करना है मुझे, है ना। जैसे एक मिट्टी का ही आप, अरे सारे एग्जाम्पल इसी पे हैं। आप एक मिट्टी का छोटा सा बर्तन का ही एग्जाम्पल लीजिए, जब कच्चा होता है तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन उसको पकाया जाता है, आग में उसको डाल दिया जाता है, उसके बाद वो किसी काम लायक होता है, है ना। तो सारी चीज़ें, प्रकृति की भी सारी चीज़ें इसी पे डिपेंड करती हैं कि जब तक उसको तपना, मतलब कहा जाता है ना कि जितना हम हमको अगर कूटा जाए, एक तरह से कहते हैं ना, हमारे गांव में कहा जाता है कि ओखरी में मूड़ी पड़ गई तो अब का करबो, है ना। तो आ, ये भोजपुरी लैंग्वेज है, हमारे यहाँ ऐसे ही बोला जाता है कि अब तो ओखरी में मूड़ी पड़ले बा, अब का हो सकेला, है ना। तो ओखरी ओखली ओखरी क्या, ओखल जो उसको जानते हैं, इसमें धान कूटा जाता है। तो धान को तो कोई खाता नहीं है, चावल खाते हैं सभी लोग, लेकिन क्या करते हैं उसमें डाल के खूब कूटते हैं, तब जाके उसमें से चावल निकलता है जो हमारे यूज़ के लायक होता है। तो दिमाग में बैठा लीजिए कि आपको भगवान ये अगर ऐसा कर रहे हैं तो अच्छा संकेत है आपके लिए, आप कुछ हासिल कर सकते हैं, ठीक है। सारे एग्जाम्पल, आप कोई भी एग्जाम्पल उठा के देखेंगे तो बिना किसी आ, आ, पत्थर को भी काट के ही समझिए उसकी मूर्ति बनाई जाती है। तो उसको काटा जाता है, घिसा जाता है, उस पर छीनी हथौड़ी लगती है, तब जाके कुछ वो काम लायक चीज़ बनती है। तो ये सारी चीज़ें होंगी हमारे साथ, ठीक है। और एक प्रश्न था कि समझ में नहीं आ रहा है कि कहाँ से शुरू करूँ, है ना, पढ़ना कहाँ शुरू करूँ। शुरू से शुरू करिए, आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा है शुरू से। सिलेबस आप लोगों के पास होना चाहिए, मैंने पहले भी कहा था कि आप लोग प्रिंट आउट निकलवा लीजिए, नहीं है तो आप लोग कॉपी पे लिख लीजिए। आपको अपने अरे यूट्यूब पे ही, नेट पे कहीं सर्च करेंगे तो आपको सिलेबस मिल जाएगा, उसको आप कॉपी पे लिख लीजिए। और रोज़ का आप रो बताए थे आपको हम कई हर वीडियो में बताएं कि रोज़ का और हफ्ते का और महीने का आपका प्लानिंग होना चाहिए, और ये ये टॉपिक तैयार करना है, है ना, टिक लगाते जाइए, है ना। वही मैं बताऊंगी अभी आपको, मैं कैमरा बैक करके दिखाऊंगी कि मैं किताबों में टिक लगाती चलती थी। इससे ना अपना मनोबल बढ़ता है। जैसे आप कुछ टॉपिक लिखिए और उसको टिक, जब वो हो जाए ना तो टिक लगाइए। गेम वेम देखिए बच्चे खेलते हैं तो क्या वो लोग करते हैं कि जब एक टारगेट कंप्लीट होता है तो उसे वो लोग कुछ उसको क्या है कॉइन वाइन कुछ होता है, कुछ देते हैं प्रोत्साहन के लिए। तो हम भी हमको भी ऐसा ही करना है कि जब एक टॉपिक कंप्लीट हो जाए, याद हो जाए, आप टिक लगाइए, आपको बड़ी खुशी होगी कि आज अच्छा आज मैंने इतना कंप्लीट कर लिया, है ना। तो आपको जिसको समझ में नहीं आ रहा है कहाँ शुरू करें तो शुरू से वो शुरू करेगा, है ना। उसके बाद जो है कि टेस्ट, जो आप लोग टेस्ट सीरीज अगर दे रहे हैं कहीं भी ऑनलाइन, तो उसमें ज़्यादा अगर नंबर नहीं आ रहे हैं तो उसके लिए परेशान मत होइए। वो टेस्ट जो होता है ना वो प्रैक्टिस करने के लिए होता है। उसको आप अगर शुरू में साठ नंबर, सत्तर नंबर, अस्सी, नब्बे जो भी आ रहा है ठीक है, आप उसको दोबारा करिए, उससे ज़्यादा वो बढ़ जाएगा, दोबारा करेंगे उससे ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो उसके लिए परेशान ना होइए। तो अब हम जो है ये बताएंगे कि किताब में कैसे मैं अंडरलाइन करती थी चीज़ों को। जब मैं पढ़ती जाती थी ना तो अंडरलाइन करती थी ताकि मुझे अच्छा लगता था। जब किताब मैं खोलती थी ना, ये मेरा तरीका है, है ना, आप लोग अपने तरीके से देख सकते हैं। तो ये लगता था ना कि जैसे क्या कहते हैं कि हाँ मैंने ये पढ़ा है, ये पेज मैं पढ़ रही हूँ और मतलब इसको मैंने कवर कर लिया है, तो अपने अपने अच्छा लगता था। और जब चीज़ों को जब अंडरलाइन करती चलती थी ना तो ये मेन मेन चीज़ों पे, सारे लाइन पे नहीं, जो याद करने वाली चीज़ थी, जो शब्द याद करने वाले थे, तो उस पर मैं अंडरलाइन कर, करती चलती थी। तो ये लगता था कि हाँ मैंने ये पढ़ा है, ये पेज मैंने पढ़ा, अपने आप को प्रोत्साहन मिलता था। और पंक्तियों को कैसे याद करें, पूरी पूरी पंक्तियाँ मैंने याद करती थी। जैसे ना कुछ ट्रिक से ना कुछ कुछ शब्दों को पकड़ लेती थी, जैसे महावीर प्रसाद का है तो उनका कुछ शब्दों से पकड़ लिया, और किसी का है जैसे उनका भारतेंदु हरिश्चंद्र का है कि पिया प्यारे तिहारे निहारे बिना अखियाँ दुखिया नहीं मानत है, ठीक है। तो ये वाली लाइन मुझे बहुत पसंद थी। तो जब मुझे गाना भी गाना, मुझे संगीत से बहुत प्रेम है, तो जब मैं गाना भी गुनगुनाती थी ना तो इन्हीं पंक्तियों को गाती थी मैं, ऐसे ही जब काम वाम करिए ऐसे तो इन पंक्तियों को गुनगुनाती थी। तो एक तैयार भी होता था, रिवीजन भी, और अपने भी अच्छा लगता था। फिर आ, आ, वो था रसखान का नहीं है कि कागज के भाग बड़े सजनी हरी हाथ से ले गए माखन रोटी, तो इसको भी गा गा के, है ना, इस तरह से ये सारी चीज़ें अपने तरीके हैं याद करने के। तो अब मैं कैमरा बैक कर रही हूँ और आप लोग देखिए कि किस तरह से मैं, मैं चीज़ों को याद करती थी। देखिए देखिए यहाँ पे ये जो है ये मैथिली शरण गुप्त का है, है ना। तो यहाँ पे देखिए मैंने किस तरह से अंडरलाइन करके चीज़ों को, मैंने मेन मेन चीज़ों को जो भी है है ना, मैं अंडरलाइन कर करके पढ़ती थी। यहाँ भी देखिए, ठीक है, इस तरह से। तो ये मेरा तरीका है पढ़ने का। और देखिए यहाँ पे मैथिली शरण गुप्त का मैंने ये भी देखिए इनका है ना पंचवटी, मैथिली शरण गुप्त का है ना पंचवटी इनकी रचना है उन्नीस सौ पच्चीस में, लेकिन पंचवटी प्रसंग जो है वो निराला की है। तो मैं वहीं पे पेंसिल से लिख भी लेती थी कि मतलब याद करने के लिए इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कुछ समय जब मेरे पास टाइम था तो बड़ा शौक लगा था, तो मैं इस तरह से हाईलाइट भी करती थी, लेकिन मैंने किया नहीं ज़्यादा, एक दो उस पर ही बस किया, ठीक है। तो ये जो है, और यहाँ पे देखिए पंक्तियाँ हैं, जैसे जैसे मान लीजिए ये वाला है ना, पिया प्यारे तिहारे निहारे बिना अखियाँ दुखिया नहीं मानत है, तो इसको जो है ना मुझे बहुत पसंद था ये। फिर जैसे ये ठाकुर जगमोहन सिंह का, अब यूं उर आवत है सजनी मिल जाऊं गरे लग के छतियाँ, मन की करी भांति अनेकन और मिल की जियरी रस की बतियाँ। तो ये सब चीज़ें ना गा गा के, जैसे जो चीज़ें बहुत पसंद थी तो उसको मैं गा गा के ही अपना तैयार करती थी। उसके बाद देखिए महावीर प्रसाद द्विवेदी का है। अब महावीर प्रसाद द्विवेदी का मैं बताऊं आप लोगों को कि जो जैसे इनकी पंक्तियां हैं कि जैसे देखिए इनकी पंक्तियां, और बाकी तो छोड़ दीजिए, जैसे कुछ चीज़ें जो हैं, जैसे ये देखिए इनकी पंक्तियों में बैल महाराज करके आया है ना, तुम ही अन्नदाता भारत के सचमुच बैल महाराज महाराज बैलराज महाराज, बिना तुम्हारे हो जाते हम दाना दाना के मोहताज। तो अब इसको ट्रिक के माध्यम से, जैसे अब मैं महावीर से मैं इसको बैल को जोड़ दूंगी, है ना, पूरा पंक्ति याद करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे मैं कहूँगी, सोचूंगी दिमाग में कि महावीर मतलब हनुमान जी, ठीक है, और हनुमान जी की ताकत कैसे थी कि बैल से भी मतलब ज़्यादा ताकत थी उनके पास, जैसे बैल और सांड को ज़्यादा ताकत होती है ना, उससे भी ज़्यादा ताकत थी। तो मैं एक लिंक बता रही हूँ आपको, एक ट्रिक बता रही हूँ कि इस तरह से मैं पूरा नहीं याद करती थी। अब ये पंक्ति जहाँ भी मेरे आँख के सामने आएगी एग्जाम में तो मुझे तुरंत याद आ जाएगा कि अच्छा बैलराज महाराज वाला जहाँ भी है वो महावीर प्रसाद द्विवेदी का है।
और जैसे भैंस भवानी, ठीक है, भैंस भवानी के, तो ये भी मैं याद की थी कि बैल और भैंस जो है वो महावीर प्रसाद का है, इस तरह से। तो जहाँ भी पंक्ति में मुझे भैंस भवानी करके दिखा तो मुझे तुरंत याद आ गया कि चलो ये जो है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का है। यहाँ पे देखिए, अब देखिए जैसे मैंने ये पेज फोल्ड किया है ना, इस तरह से मैं पेज फोल्ड कर लेती थी, ठीक है। देखिए इस तरह से, जैसे मान लीजिए दस पेज पाँच पेज जितना भी पढ़ना मैं पेज फोल्ड कर लेती थी, उसको नोट भी कर लेती थी। और रामधारी सिंह दिनकर का जी का है, तो इसको एक मैं ट्रिक बता रही हूँ कि कैसे मैंने याद किया था। तो देखिए जो जो मेन चीज़, जैसे रामधारी सिंह दिनकर मेन है, है ना, राष्ट्रीय सांस्कृतिक चेतना एवं प्रगतिवादी चेतना दोनों विद्यमान है इनके में, तो इन दोनों पर शब्दों पर मैंने अंडरलाइन किया हुआ है। रामधारी सिंह दिनकर को समय, सूर्य तथा अधैर्य का कवि भी कहा जाता है। इन दोनों जो मेन शब्द हैं इन पे मैंने अंडरलाइन किया हुआ है अपने याद करने के लिए। अब यहाँ पर उनकी कृतियाँ हैं, तो पहले तो आपको एक पिक्चराइज कर लेना है अपने दिमाग में, है ना, दिमाग में एक पिक्चराइज ये कर लेना कि एक इधर लाइन है एक इधर लाइन है, यानी कि एक से लेके आठ तक यहाँ है, नौ से लेके सोलह तक यहाँ है, दिमाग में सोच लेना है, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अब पहले इधर का याद करेंगे हम, ठीक है। तो दो दो चीज़ को लेके चलिए, पूरा देखिए याद करने में दिक्कत होगी, अभी दो दो चीज़ को लेके चलेंगे तुरंत याद हो जाएगा। तो इमेजिन कर लीजिए कि रेणुका कोई लड़की है, है ना, हुंकार कोई लड़की है, रसवंती, ये सब कोई लड़कियां हैं, ठीक है, इमेजिन कर लीजिए। तो जैसे रेणुका हुंकार है, है ना, मतलब रेणुका हुंकार है और रसवंती द्वंद्व गीत गाती है, ठीक है, मतलब रेणुका हुंकार करती है, हुंकार मतलब जोर से बोलना है ना, तो रेणुका हुंकार करती है और रसवंती जो है द्वंद्व गीत गाती है। और कुरुक्षेत्र, तुरंत बोल दीजिए प्रबंध काव्य, है ना, जैसे कुरुक्षेत्र बोलिए तुरंत बोलिए प्रबंध काव्य। कुरुक्षेत्र जो है सामधे, कुरुक्षेत्र में सामधेनी, सामधेनी इमेजिन करिए कि ये भी कोई लड़की है। कुरुक्षेत्र में सामधेनी जो है रश्मि रथी पे बैठ के, अब रश्मि रथी को रथ के रूप में आप इमेजिन कर लीजिए, कुरुक्षेत्र में सामधेनी रश्मि रथी पे बैठ के नील कुसुम लेके आती है, फूल लेके आती है, नीला फूल लेके आती है, नील कुसुम लेके आती है, ठीक है। अब एक इधर का आपको याद हो गया, अब या इधर का पार्ट बाद में याद करेंगे। देखिए रेणुका हुंकार है, रेणुका हुंकार करती है, रसवंती द्वंद्व गीत गाती है, और कुरुक्षेत्र प्रबंध काव्य है जो वहाँ उसमें सामधेनी जो है रश्मि रथी पे खंड काव्य है, बैठ के आती है और क्या करती है, नील कुसुम लेके आई है, ठीक है। अब इधर का हम छोड़ दिए, इधर का हमको याद हो गया आठ, ठीक है। चीज़ों को छोटे छोटे पार्ट में बांटिए। अब देखिए यहाँ, अब इधर से याद करेंगे और क्या है, अब यहाँ पर नया शुरू हुआ, अच्छा इधर की तो बात खत्म हो गई। अब दिल्ली में उर्वशी क्या करती है, उर्वशी गीत नाट्य है, ठीक, तुरंत बोल दीजिए कि उर्वशी जो है गीत नाट्य है। दिल्ली में उर्वशी जो है वो परशुराम की प्रतीक्षा कर रही है, जो उसकी आत्मा की आंखें नहीं, दिल्ली में जो उर्वशी है वो परशुराम की प्रतीक्षा कर रही है और आत्मा की जो आंखें हैं उसकी वो हारे के हरिनाम, भाई आत्मा से हम क्या करते हैं, भगवान की पूजा करते हैं, है ना, तो आत्मा की आंखें जो है हारे के हरिनाम गाती हैं। वहीं पे इमेजिन करिए कि जहाँ पे भगवान का वो होता है, वहाँ पर हवन ववन होता है, पूजा पाठ होता है, तो वहीं पे धूप और धुआं हो रहा है किससे? नीम के पत्ते से। नीम के पत्ते को जब सुलगाते हैं, आग लगाते हैं तो धुआं निकलता है, तो वहीं पे धूप और धुआं हो रहा है नीम के पत्ते से, तो इतिहास के आंसू निकल जाते हैं। भाई धुआं होता तो आंसू निकलते हैं ना, तो लेकिन मनुष्यों के आंसू निकलते हैं, यहाँ पे इतिहास के आंसू निकल रहे हैं, ठीक है। तो दिल्ली में उर्वशी गीतनाट्य, दिल्ली में उर्वशी बैठी है, परशुराम की प्रतीक्षा कर रही है और उसकी आत्मा की आंखें जो हैं हरे हारे के हरिनाम कर रही हैं, और वहीं धूप और धुआं निकल रहा है नीम के पत्ते से, जहाँ और फिर उससे क्या हो रहा है, इतिहास के आंसू निकल रहे हैं। तो इस तरह से जो है, अब देखिए देखिए दिनकर ने मैथिली शरणगुप्त के सामने स्वयं को महज डिप्टी राष्ट्रकवि ही माना है। ये क्वेश्चन अगर है तो इस पर मैंने अंडरलाइन कर लिया है। अब ये इंपॉर्टेंट है, दिनकर को उर्वशी महाकाव्य के लिए सन उन्नीस सौ बहत्तर में भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया, इसे गीत नाट्य भी माना जाता है। तो मेन मेन चीज़ों पर मैं अंडरलाइन कर लेती थी।
तो देखिए वीडियो जो है बहुत लंबा हो जाता है, मैं चाहती हूँ कि बहुत ज़्यादा लंबा समय हो जाएगा तो आप लोग फिर देखने में कतराएंगे, पूरा वीडियो आप लोग नहीं देखेंगे। और लास्ट में मेरा ब, ब, मैं बहुत बड़े यूट्यूबर तो हूँ नहीं कि शुरू में ही अच्छा अच्छा बोलूँ, बाद में ऐसा नहीं है, मेरा लास्ट में भी अच्छा कभी कभी चला जाता है, तो आप लोग इसलिए मैं लंबा वीडियो नहीं करूँगी, है ना। तो आप लोग देखिएगा, है ना, लास्ट तक इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इसमें, और आगे बहुत सारी चीज़ें हैं मैं बाद में बताऊंगी अब, है ना। और टारगेट छोटा छोटा रखिए, जैसे कुछ लोग परेशान हैं कहाँ से शुरू करें, इतना लंबा टारगेट रोज़ का मत रख लीजिए जो डेली का प्लान कर रहे हैं कि आपका तैयार ना हो। अगर लंबा लंबा टारगेट बना लेंगे ना कि आज हम ये भी पढ़ेंगे, ये भी पढ़ेंगे, ये भी पढ़ेंगे, अगर ऐसा कर लेंगे तो हो सकता है कि वो अगर नहीं पूरा होगा तो आपको आपका दिमाग मतलब अपसेट हो जाएगा, आपका पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। तो पहले जितना बनाइए उतना कर लीजिए, उसके बाद और उसमें ऐड कर लीजिए, है ना, एक्स्ट्रा पढ़ लीजिए, तो आपको और motivation ये मिलेगा कि अरे आज तो मैंने ज़्यादा पढ़ा, जितना मैंने सोचा था उससे ज़्यादा मैंने पढ़ा। तो ये सारी चीज़ें है ना, दिमाग कैसे वर्क करता है ना, इस पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। हम तो समझते हैं कि पढ़ाई लिखाई सबसे आसान चीज़ है बाकी कामों से, है ना, बस हमें समझना है कि कैसे हम पढ़ें, कैसे क्या करें कि दिमाग में हमारी चीज़ सारी चीज़ें बैठेंगी, है ना, एग्जाम में हम गलत ना करें। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और आगे वीडियो में मिलते हैं। अपने आप लोग प्रश्न कमेंट के माध्यम से पूछिएगा, मैं वीडियो बनाऊंगी और या तो प्रश्न का उत्तर वहीं पर देने का प्रयास करूंगी। तो आज के वीडियो में इतना ही।